Everyone, good morning and welcome back to my new video. तो जी अभी आई हूँ बच्चों को छोड़कर और बच्चों को छोड़ के आने के बाद मैंने यहाँ पर भिंडी और प्याज कट किए हैं, ये सब्ज़ी बनाने वाली हूँ। और यहाँ पर बन गई है चाय और साथ में ये जो सब्ज़ी है ये मैंने सुबह बनाई थी वेदांश के लिए, खाली भिंडी भिंडी की सब्ज़ी देखिए। तो दो बार सब्ज़ी बनाऊंगी, मतलब एक बार सुबह बना चुकी हूँ, एक बार अब बनाऊंगी। वो प्याज नहीं खाता है, इसकी भिंडी बनाई थी। और वंशिका के लिए मैंने बनाया था पोहा, क्योंकि उसको अभी जो है हल्का फुल्का ही खाना खाना है, रोटी वगैरह उसको अभी देनी नहीं है। और और कुछ ऑप्शन ही मुझे समझ नहीं आ रहा था। दूध का दलिया बनाती तो दूध भी उसके लिए बना है, तो फिर मैंने सोचा पोहा सबसे बेस्ट रहेगा, पोहा हल्का भी होता है। वैसे खिचड़ी बोल रही थी वो, लेकिन मैंने दी नहीं क्योंकि टिफ़िन में खिचड़ी थोड़ी अजीब लगती है, खिचड़ी भी ना थोड़ा गर्म सी अच्छी लगती है, तो इस वजह से फिर मैंने इसके लिए पोहा ही बना दिया था। तो बस अभी हम लोग पियेंगे चाय और उसके बाद मैं इनके टिफ़िन की तैयारी करूँगी, क्योंकि आज इनको भी जो है ना ऑफिस जाना है। और ये मैं दूध वगैरह लेकर आ गई थी सुबह, कल रात जो है ऑर्डर लगाना भूल गई मैं, तो फिर मैं अभी सुबह लेकर आई हूँ दूध और साथ में लेकर आई हूँ ये दही।
पर देखिए चाय बनके हो गई है तैयार। अभी हम लोग जो है इंजॉय करेंगे सुबह की चाय और उसके बाद फिर मैं करूँगी इनके टिफ़िन की तैयारी। कढ़ाई में ले लिया है मस्टर्ड ऑयल और अब इसमें थोड़ा सा जखिया मैंने ऐड कर दिया है। और जखिया ऐड करने के बाद ये जो प्याज मैंने कट करे थे ये ऐड कर दिए हैं। इसको थोड़ा सा चलाएंगे, मतलब एक दो मिनट तक इस तरीके से भूनेंगे और उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे भिंडी। और भिंडी ऐड करने के बाद जो है ना इसमें आ, क्या बोलते हैं, जो ड्राई मसाले होते हैं वो ऐड करेंगे। आज वो अजवाइन वाला जो तड़का है वो मैं लगाना भूल गई, क्योंकि जिस टाइम मैं सब्ज़ी बना रही थी उस टाइम तो याद आया नहीं, और अभी जब मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ तब जाके मुझे याद आ रहा है कि हाँ अजवाइन का तड़का भी मैं लगा सकती थी। बट यहाँ पर देखिए मैंने आ, सारे ड्राई मसाले ऐड कर दिए हैं, अच्छे से जो है इसको मिक्स कर दिया है। और अब इसी तरीके से खुला जो है ना इसको पकने देंगे मीडियम टू लो फ्लेम पे। तो भिंडी की सब्ज़ी को जितना खुले बर्तन में पकाते हैं उतनी ही वो अच्छी बनती है, मतलब गीली नहीं होती है। और उसके साथ ही मैं बनाऊंगी रायता। तो रात को आ, मैं दही भी जमाना भूल गई थी, तो अभी जब मैं बच्चों को छोड़ के आई तो वो दही भी लेकर आई हुई थी। तो मैं बूंदी का जो है रायता बनाऊंगी, तो मैंने इसमें थोड़ा सा जीरा और काला नमक ऐड कर दिया है और साथ में मैं इसमें ढेर सारा हरा धनिया जो है ना वो ऐड कर दूँगी और इसको रख दूँगी मैं फ्रिज में। थोड़ा सा ना मुझे गाढ़ा लग रहा था तो मैंने इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर दिया है।
बारी आती है रोटियाँ बनाने की, तो बस जल्दी से जो है अपने लिए भी मैं इसी टाइम पे रोटियाँ बना के रख दूँगी। तो जब कभी मुझे ये लगता है कि मुझे घर का काम थोड़ा सा जल्दी निपटाना है तो मैं जो है ना साथ के साथ ही अपने लिए भी नाश्ता बना के रख देती हूँ। जब मुझे ये रहता है कि नहीं मुझे गरम गरम ही खाना है तो फिर मैं उसी टाइम पे बनाती हूँ। मोस्टली ऐसा होता है कि जब मेरा मन पराठे खाने का होता है तो मैं उसी टाइम पे गर्मा गर्म ही बनाती हूँ, क्योंकि पराठे जो होते हैं ना वो ठंडे रखे हुए अच्छे नहीं लगते हैं। और सच बताऊँ तो जैसे दो तीन दिन मैं पराठे नहीं खाती हूँ ना तो मुझे ना क्रेविंग होनी शुरू हो जाती है। मुझे लगता है बहुत दिन हो गए हैं मैंने पराठे नहीं खाए हैं। और भिंडी की सब्ज़ी के साथ तो पराठे वैसे भी मेरे फेवरेट है, लेकिन आज मैंने रोटियां ही खाई। मैंने कहा चलो कोई नहीं, गर्मी ज़्यादा है तो अवॉइड कर देते हैं। और यहाँ पर देखिए ये सोफ़े के जो हाल हैं ये है वेदांश के काम। और भाई मैं इतनी ज़्यादा परेशान हो जाती हूँ ना इन बच्चों से। मैंने रात को वेदांश को बोला जब वो आ गया था खेलने के बाद कि बेटा ये सोफ़े ठीक कर दे, बट सवाल ही नहीं उठता, क्योंकि जिस टाइम तक वो पार्क से खेल के आया उस टाइम तक तो उसको इतनी ज़्यादा थकान लग चुकी थी कि फिर तो बच्चे जो है ना डिनर करके सीधे अपना बेड ढूंढते हैं, तो फिर उनसे काम की उम्मीद करना ही बेकार है। उसको दो तीन बार बोला बट उसने नहीं सुनी, तो आखिरकार ये सुबह मुझे ही सही करने पड़े। अच्छा, ये वो वक्त है जब हस्बैंड जो है ऑफिस जा चुके थे, तो उनके जाने के बाद ही जो है घर की क्लीनिंग वगैरह मैं स्टार्ट करती हूँ, क्योंकि तसल्ली से जो घर का काम है ना वो तभी होता है जब सब अपनी अपनी जगह पे पहुँच चुके होते हैं। तो उधर जो है ड्राइंग रूम वगैरह मैंने सारा क्लीन कर लिया है। और कितने सारे कमेंट्स आते हैं कि टीवी कैबिनेट तो आपका लगा हुआ है लेकिन आपने अभी तक वहाँ पर टीवी नहीं लगाया है। और मैं बहुत बार ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि अभी हमें जो है टीवी की ज़रूरत नहीं है, दूसरे टीवी की ज़रूरत, क्योंकि एक टीवी ऑलरेडी इस रूम पे लगा है और टीवी की फ़िलहाल हमें कोई भी ज़रूरत महसूस नहीं होती है। जब कभी लगेगा कि अब ले लेना चाहिए तो उस टाइम पे जो है बाहर के लिए बड़ा टीवी आ जाएगा। एक चीज़ और मुझे आप लोगों के साथ शेयर करनी है कि मैं अपने वीडियोस में आपको रियल चीज़ें दिखाती हूँ। जिस तरीके से हम लोग घर पे रहते हैं वही सारी चीज़ें मैं शो करती हूँ, और dailyvlogs का मतलब भी वही होता है कि अपनी रियलिटी दिखाना कि आप किस तरीके से रहते हो, आपका कल्चर क्या है। तो अभी कुछ दिन पहले जो है मेरे खाने को लेके कमेंट आया था कि मैंने एक ही प्लेट में सब्ज़ी, दाल, चावल सब कुछ रख दिया था, तो उनका कमेंट आया कि इस तरीके से कैसे मतलब खाते हो, काफ़ी कुछ बोला गया था। और फिर जब मैं रिप्लाई करती हूँ ना तो बुरा लग जाता है। तो कमेंट था मेरे खाने को लेके और दो ही लोगों ने किया था कि आप एक ही थाली में दाल, चावल, सब्ज़ी सब कुछ रख लेते हो, किस तरीके से खाते हो, थोड़ा प्रेजेंटेबल होके खाना चाहिए। तो भाई एक बात बताओ, मैंने आपको पहले भी बोला कि मुझे शो ऑफ करना पसंद नहीं है और हमारे यहाँ इसी तरीके से खाना खाया जाता है।
हमारे यहाँ तो गेस्ट भी आते हैं ना तो वो भी बोलते हैं कि अलग अलग कटोरियों को जो है यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, थाली में इसी तरीके से रख के दे दो। हम पहाड़ी हैं, हम इसी तरीके से खाते हैं। मैं आपको सौ बार बोल चुकी हूँ। और पता है क्या होगा, आज अगर मैं थोड़ा सा मतलब आपको थोड़ा सा करके ये सब दिखा भी दूँगी कि हाँ मैंने बिल्कुल थाली सजाई है और अलग अलग कटोरियों में खाना रखा है और नेक्स्ट डे से फिर मैं अपने तरीके से खाऊँगी ना तो यही लोग मुझे आकर बोलेंगे कि शो ऑफ़ करती है, कल तक इस तरीके से खा रही थी, आज कैसे खा रही है। तो बस यही है कि मेरी रियलिटी यही है, मेरी सच्चाई यही है, हम लोग ऐसे ही खाते हैं, हमें यही सारी चीज़ें अच्छी लगती है और मैं अपने आप को किसी और के लिए बदल नहीं सकती और अच्छा दिखने के लिए तो मैं खुद को बिल्कुल भी नहीं बदल सकती। हाँ कुछ चीज़ें होती है जिनको सुधारने की ज़रूरत होती है कोई कोई चीज़ें मुझे अच्छी लगती है आप लोगों की कही हुई तो उनको जो है मैं बताती भी हूँ कि हाँ आप लोगों से ही मुझे ये चीज़ें पता लगी है और वो मैं करती हूँ। लेकिन पता है क्या मैंने साउथ में देखा है कि वो केले के पत्ते में सारी चीज़ें एक साथ ही रख कर खाते हैं। वो कल्चर उनका अपना है और वो कितना अच्छा भी लगता है देखने में। तो बस यही है कि जिसको जैसे खाना हो, मैं कभी आपको यूँ थोड़ी ना बोलती हूँ अपने वीडियो में कि आप भी इसी तरीके से खाइए। नहीं, आपको जैसा मन हो आप वैसा खाइए, मुझे जैसा मन होता है मैं वही खाती हूँ, वही दिखाती हूँ। लेकिन आप खुद सोचिए ना कि आप अलग अलग कटोरी में भी लोगे दाल, चावल, सब्ज़ी, लेकिन मिक्स करके तो उसको सबको एक ही साथ खाओगे ना। सच बताऊँ तो मुझे ये सारी चीज़ें मात्र एक फॉर्मेलिटीज़ लगती है, जो कि मेहमानों के साथ ही हो तो अच्छी लगती है, घर वालों के साथ ये चीज़ें अच्छी नहीं लगती है। मैं यहाँ क्या, मैं मायके में जाती हूँ तो हमारे वहाँ भी सब लोग ऐसे ही खाना खाते हैं। तो बस इतनी सी बात मुझे आप लोगों के साथ शेयर करनी थी और ये बोलना है कि जब मैं आपको रिप्लाई करती हूँ ना तो आप ये मत सोचा कीजिए कि मैं उस चीज़ का बुरा मान गई हूँ। भाई जैसे आप अपनी चीज़ें मेरे सामने रखते हो तो जवाब देना मेरा फ़र्ज़ बनता है, तो इसलिए मैं आपको रिप्लाई करती हूँ।
हेलो एवरीवन, गुड आफ्टरनून। तो जी दोपहर का वक्त हो गया है और अभी बज रहे हैं ठीक पौने तीन। दोनों बच्चे आ गए हैं स्कूल से। यहाँ पर वंशिका बैठी है, बाहर वेदांश बैठा है और इसकी तबीयत हो गई थी आज स्कूल में ख़राब, घर आके बता रही है ये कि मम्मा मेरा ना बीपी लो हो गया था। तो सुबह दवाई खा के गई थी, हो सकता है दवाई की गर्मी से हो गया हो। फिर मेडिकल रूम में गई, वहाँ पर ग्लूकोज वगैरह पिलाया तो थोड़ा सा राहत मिली है। अभी ठीक है। गर्मी भी तो बहुत है, अति की गर्मी हो रही है। मतलब मुझे लगता है ये टाइम है जब एक्चुअली में छुट्टी कर देनी चाहिए, क्योंकि ये बहुत ख़राब टाइम होता है। बच्चे इतने बीमार पड़ रहे हैं, back to back medical room में बच्चे आ रहे थे ना। कितने बच्चे आ गए थे टोटल?
मतलब मैं जब मैं गई थी तब पांच बच्चे तो पहले से ही वहां बैठे हुए थे।
हाँ,
उसके बाद चार लड़कियां और आई हैं, नौ बच्चे।
बच्चों की बहुत तबीयत खराब हो रही है इस टाइम पे।
फिर उसके बाद और दो बच्चे आ गए, कुछ कुछ के मम्मी पापा उन्हें ले भी गए।
हाँ ले गए। तो मैं इसको बोल रही थी, मैंने कहा मुझे भी फ़ोन करवा देती स्कूल से, मैं भी लेने आती, तो बोली मेरे को आना ही नहीं था। एक्चुअली पता है क्या, एक तो बच्चे चले गए हैं बड़ी क्लास में, फिर इनको अलग से डर होता है कि हमारा मतलब वही है कोर्स छूट जाता है तो फिर पीछे चलते हैं और सारी चीज़ें देखनी पड़ती है इस वजह से। कि अब मैं इसके लिए रूह अफ़ज़ा बना देती हूँ ठंडा ठंडा, इसके लिए क्या अपने लिए भी बनाती हूँ, वेदांश के लिए भी बनाती हूँ। आज टैंग नहीं बना रही हूँ, ठीक है। हाँ क्या टैंक पिएगा? रूह अफ़ज़ा नहीं पीना? ठीक है। तो चलिए भैया वेदांश के लिए हम टैंक बनाते हैं। अपने लिए और वंशिका के लिए मैं बनाऊँगी रूह अफ़ज़ा। मुझे ना टैंक अच्छा नहीं लगता, मुझे उसका टेस्ट बहुत बुरा लगता है। मतलब होता तो है वो मैंगो के फ्लेवर का, बट मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं है, इसलिए मैं, मुझे रूह अफ़ज़ा फिर भी ठीक लगता है। तो चलिए बना लेते हैं ठंडा ठंडा सा रूह अफ़ज़ा।
मैं बनाऊंगी अपने लिए और वंशिका के लिए रूह अफ़ज़ा, वेदांश के लिए टैंग बनाऊंगी। तो रूह अफ़ज़ा मैं बिल्कुल इजी तरीके से बनाती हूँ, बस थोड़ा सा पानी डाल लेना है, थोड़ा सा नहीं मतलब एक एक गिलास भर के, और फिर जितना मर्ज़ी रूह अफ़ज़ा डाल दो उसमें मीठे के हिसाब से, और बस उसको मिक्स कर दो, रूह अफ़ज़ा बन के तैयार है। पहले कैसे बनाते थे मम्मी और अलग से जो है चीनी घोलते थे, फिर एक ढक्कन रूह अफ़ज़ा उसमें डालते थे। सच बताऊँ तो उसमें कोई ज़्यादा फ्लेवर आता नहीं था, लेकिन इस तरीके से बनाओ तो अच्छा फ्लेवर आता है, रूह अफ़ज़ा का टेस्ट आता है। तो बस अभी हम तीनों बैठ के जो है अपनी ये ठंडी ठंडी सी ड्रिंक इंजॉय करेंगे, और इसी के साथ जो है अपने इस वाले वीडियो का मैं एंड करूँगी। तो ये था छोटा सा वीडियो, आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, और वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ अपने अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.